हेलो दोस्तो स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में आसा करते हैं आप लोग स्वाश्चतर मस्त होंगे और अपने में कामों में बैस्त होंगे आज हम गायज इस वीडियो में आप लोगो बहुत ही बड़ा अपडेट देने वाल हैं क्योंकि जो है दिल्ली मुंबए एक्सप पढ़ते हैं पहले उसके बाद वारेकिस आप लोग बताएंगे क्या कुछ लिखावा इस अपडेट में तो यहां पर हैड्लाइन में लिखावा है दिल्ली मुंबए एक्सप्रेश्वे होगा इसी मैंने शुरू लोगों को मिलेगा यह मोटा फाइदा इसी पर पूरा बे दिल्ली मुंबए एक्सप्रेश्वे का काम पूरा हो गया है अब शिर्फ टेस्टिंग का काम बचा हुआ है इसी में आगे लिखा हुआ है दिल्ली मुंबए एक्सप्रेश्वे यह काम भी इसी महने के अन तक पूरा कर लिया जाएगा दिल्ली मुंबए एक्सप्रेश्व में से एक है इसकी कूल नंबाई तेरो सो पचास किलो मीटर है आगे लिखावा है दिल्ली मुवय एक्सप्रेश्वे के कारण दिल्ली से मुंबई 12 घंटे में आना जाना संभव हो सकेगा 12 फरवरी 2023 को परधान मंतरी नर्यद मोदी ने दिल्ली मुवय एक्सप्रेश्वे के सोना दोसा खंड का उधगाटन क्या था आगे लिखावा है दिन्डी फ्लाइवबर से कालिंदि कुँझ तक के भाग का काम मार्च 2025 तक पूरा करने का दावा है दिल्ली मुवय एक्सप्रेश्वे दिल्ली के डिन्डी फ्लाइवबर से सुरू हो रहा है सेक्टर बार्शट साहुपुरा मोर्ड से आगे एक्सप्रेश्वे तयार हो गया है आवागमन भी शुरू है अब D&D Flyover से साहुपुरा मोर तक Expressway पर काम चल रहा है इसमें आगे लिखावा है अधिकारियों के अनुसार दिल्ली मुंबे Expressway में कालिंदी कुंच से सेक्टर बार्षर तक के भाग का काम पुरा हो गया है सभी जगह अंडर पास बन गए है इन सभी के अप्रोच सड़क बन चुकी है इतमात पूर वो बडोली के सामने एलिवेटेड सड़क बन गई है सर्विस रोड का काम भी पुरा है दाये बाये लोहे की रेलिंग लगाई जा चुकी है इसमें आगे लिखावा है दिल्ली मुवे एक्सप्रेशे में बायपास पर सेक्टर 30 हितमात पूर सेक्टर 28 बसेलवा कलोनी खेडी पूल बीपी टीपी पूल के पास सेक्टर 2 सेक्टर 2 आई एम टी के पास परवेश निकास पवाइट बन गए हैं इन सभी जगह अंडर प इसमें आगे लिखावा है एक्सप्रेश्वे के दोनों और 6 लेन सर्विस रोड इस पर लिखावा है दिल्ली मुवे एक्सप्रेश्वे को कूल 12 लेन का बनाये ग्या है men carriage way छे lane का है जबकि दाएंबाय सर्विस रोड़ भी तीन तीन lane की बनाई है इसी सर्विस lane के माधियं से वहाँ चालक men carriage way का पर्योळ कर सकेंगे यानि इसमें जो बताया ग्या है कि सिक्स lane का man lane होगा जिसमें जो है high speed से वहाँ चलेगी अगे लिखावा है तीन भागों में हो रहा है काम इस पर लिखावा है दिल्ली के D&D flyover से लेकर मींड कॉला गाउ के बीच 29 किलोमेटर है भाग एकके तहट दिल्ली के D&D Flyover के पास से कालिंदी कुंच तक करीब 9 km एक्सप्रेस्वे का निर्मान चल रहा है इसमें 7 km elevated है इसी में आगे लिखा हुआ है इसके बाद आगरा नहर के साथ साथ सेक्टर 37 सवदाह गिरी के पास आकर बैपास से जुड़ गया है भाग 2 मरेलना पूल तक 24 km है तिसरा भाग मरेलना पूल से सोहना तक 26 km है इसमें आगे लिखा हुआ है सोहना के अलिपूर से दिल्ली मुंबे एक्सप्रेस्वे का हिस्सा भी यहीं से जुड़ा है परियोजना निदेशक के अनुसार इस बार वर्षा अधिक हुई थी इसलिए काम अधिक परवावित हुआ सिवीर पेजल लाइने शिफ्ट कराने में देरी हुई बिजली की लाइन भी बाधा बन गई थी लेकिन अब काम तेजी से पूरा क्या जा रहा है दिल्ली मुंबे एक्सप्रेस्वे पर इसी महने के अन तक पूरी उमीद है आत्रम जोहार जहर खंड जे जहर खंड